भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना के आठ हज़ार चार सौ अट्ठासी नए केस सामने आए हैं। वहीं सक्रिय मामलों की संख्या में भी रिकॉर्ड गिरावट दर्ज की गई। देश में फिलहाल सक्रिय मामलों की संख्या एक लाख अट्ठारह हजार चार सौ तिरालीस है, जो कि कुल मामलों का शून्य दशमलव चौंतीस प्रतिशत है। ये दर मार्च 2020 के बाद से सबसे कम है। वहीं बीते 24 घंटे में महामारी से दो सौ उनचास लोगों की मौत हो गई, जबकि 12,510 लोग ठीक हुए। ग्यारह हजार नौ सौ उन्नीस नए मामलों में से केरल से ही 5080 मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं केरल में बीते 24 घंटे में 40 लोगों की मौत हो गई, जबकि 7,908 लोग ठीक हुए। वहीं भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर के मुताबिक 21 नवंबर 2021 तक देश में तिरसठ करोड़ पच्चीस लाख चौबीस हजार दो सौ उनसठ सैंपल की जांच की गई। इनमें से आपको बता दें कि सात लाख तिरासी हजार पाँच सौ सड़सठ सैंपल की जांच कल की गई थी। बात करें महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र के ठाणे में बीते 24 घंटे में अट्ठानवे नए मामले सामने आए। इसके बाद यहां संक्रमितों की संख्या बढ़कर पाँच लाख अड़सठ हजार चार सौ चौवन हो गई। वहीं संक्रमण से मौत का कोई मामला सामने नहीं आया और मृतकों की संख्या अभी भी ग्यारह हजार पाँच सौ बहत्तर है। जिले में कोरोना से मृत्यु दर दो दशमलव शून्य तीन प्रतिशत है। उधर पालघर जिले में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर एक लाख अड़तीस हजार चार सौ तिरपन हो गई है। बात करेंगे मिजोरम की, तो आपको बता दें कि मिजोरम में बीते 24 घंटे में 202 नए मामले सामने आए। राज्य में कुल सक्रिय मामले चार हजार सात सौ छियासी हैं और अब तक कुल चार सौ उन्यासी लोगों की मौत हो गई है। बात करेंगे जनपद saharanpur की, तो आपको बता दें कि लगातार ये सातवां सप्ताह शुरू हो चुका है कि saharanpur पूरी तरह से कोरोना से मुक्त है। हालांकि इस बीच जनपद saharanpur में डेंगू के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। बता दें कि जनपद में दो और मरीजों में डेंगू की पुष्टि हुई। इसी के साथ जनपद में अब तक डेंगू के 430 मरीज मिल चुके हैं। हालांकि आपको बता दें कि इस दौरान स्वास्थ्य शिविर आयोजित कर सत्ताईस हजार छियासी लोगों का उपचार किया जा चुका है। वहीं हम आपको एक बार फिर से कहना चाहेंगे कि कोरोना अभी ख़त्म नहीं हुआ है। इसी बीच डेंगू की रफ्तार भी लगातार बढ़ रही है, इसीलिए सावधानी ज़रूर बरतें, स्वच्छता का ध्यान रखें, साफ सफाई का ध्यान रखें। आज का अपडेट कैसा लगा अपने विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।